ये वाले भी, ठीक है। तो परसेंट इसकी एक्यूरेसी आप निकाल सकते हैं। ये गाइज scalping के लिए है, लेकिन ये गाइज इस वीडियो में अपन जो strategy डिस्कस करेंगे बहुत सिंपल strategy है, 90% इसकी एक्यूरेसी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल strategy है, इतनी सिंपल strategy है गाइज scalping के लिए है, लेकिन ये ठीक है छोटे छोटे आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक करेंगे और स्टॉप लॉस आपका इसमें ना के बराबर होगा, अगर होगा तो बहुत छोटा रहेगा, ठीक है, बहुत छोटा स्टॉप लॉस और टारगेट आपको स्टॉप लॉस से दो गुना मिलेंगे, ठीक है। तो कंप्लीट strategy को देखिए, बड़े ध्यान से देखिए, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताएंगे। वन मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करना है गाइस, ठीक है, वन मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करोगे और बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ से आप जनरेट कर सकते हो। दिन में कई ट्रेड, दो तीन ट्रेड आपको ईजिली मिल जाएंगे, लेकिन इसमें एक ही रूल है कि अगर आपका सेटअप बनता है तभी आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, नहीं तो ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं करना, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy, जैसे ही आप यहाँ पर देख रहे हो ये वन वे, आपको पता है गिरती मार्केट में पैसा तेजी से बनता है, ये वाला प्रॉफिट आप अपने सेटअप पर ट्रेड कर सकते हो, अपना सेटअप यहाँ पर एक्टिवेट हुआ है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, आपको चीज़ें बताते हैं गाइस। एक नीले कलर की ये लाइन आपको दिख रही है, ठीक है, इसके अप साइड देखो, बिल्कुल सिंपल strategy है, समझ लो पहले, फिर बैक टेस्ट करेंगे, अभी सारी चीज़ें यहाँ पर लाइव देख लेंगे, ठीक है। देखो जब अप साइड मार्केट निकलती है, अप साइड की तरफ मार्केट निकलेगी, उसके बाद रिटेस्ट करेगी, जब रिटेस्ट करेगी और कोई बुलिश सिग्नल मिलेगा, कोई बुलिश कैंडल मिलेगी, तब अपन एंट्री बनाएंगे कॉल साइड की। कॉल साइड की एंट्री समझ लीजिए, स्टॉप लॉस टारगेट सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे वीडियो में, तो ध्यान से देखते रहिए। कॉल साइड की एंट्री के लिए गाइस क्या करना है, मार्केट जब नीचे से इधर की तरफ जाएगी अप साइड को, नीली लाइन को क्रॉस करेगी कोई कैंडल, ठीक है, उसके बाद अप साइड चली जाएगी मार्केट, उसके बाद रिटेस्ट करेगी। तो जब रिटेस्ट करेगी और हमें कोई बुलिश कैंडल मिलेगी तभी अपन कॉल की एंट्री बनाएंगे, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान आपको रखना है, बिल्कुल सिंपल strategy है। कॉल साइड का आपको बता दिया, पुट साइड का समझ लीजिए। पुट साइड में जब यहाँ से लाइन क्रॉस करेगी इस तरफ को, अप साइड से मार्केट डाउन की तरफ आई, यहाँ आ गई, अपनी एंट्री अभी नहीं बनी है, अपनी एंट्री यहाँ पर नहीं बनी है गाइज, ठीक है। यहाँ पर देखो बेरिश एंगल्फिंग कैंडल है, यहाँ पर अपनी एंट्री नहीं बनी है, लेकिन यहाँ पर जब रिटेस्ट करने गई इधर की तरफ, ठीक है, तब अपन एंट्री बनाते हैं और यहाँ पर अपनी एंट्री बनती है गाइज। और यहाँ पर देखो वन वे कितना अच्छा प्रॉफिट मिलता है, गिरती मार्केट में तेजी से पैसा बनता है। अपने को रिटेस्टिंग पर एंट्री बनानी है, इधर आई मार्केट, फिर से इधर रिटेस्ट करने गई, ये फेक सिग्नल है क्योंकि यहाँ पर अप साइड निकल गई, ठीक है, अप साइड नहीं जानी चाहिए कैंडल। उसके बाद फिर से नीचे की तरफ आई, फिर से अप साइड निकल गई, फिर से फेक सिग्नल है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब आपका सेटअप बनेगा तभी आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है। यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर देखो गाइस, ये मार्केट इधर आई, उसके बाद अपनी एंट्री यहाँ पर नहीं बनी है, उसके बाद यहाँ रिटेस्ट करने चली गई, फिर यहाँ पर अपनी एंट्री बनती है। अब यहाँ ध्यान रखना अप साइड कोई कैंडल क्लोज ना करे, और यहाँ एंट्री बनाते हैं, इधर अपना स्टॉप लॉस हो गया, और यहाँ से आप देखो वन वे इधर तक आते हैं अपन, ठीक है। यहाँ प्रॉफिट बुक कर लिया, फिर से मान लीजिए ये ट्रेड आपसे मिस हो गया, फिर से रिटेस्ट करने गई, फिर आप यहाँ एंट्री बना लेंगे और फिर यह ये वाला प्रॉफिट आप यहाँ पर बुक करते हैं। फिर रिटेस्ट करती है, फिर नीचे आती है, फिर ये प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं, ठीक है। फिर रिटेस्ट करने गई, फिर यहाँ पर आप एंट्री बनाते हैं और स्टॉप लॉस रखते हैं, तो यहाँ छोटा सा ही प्रॉफिट मिलेगा, कॉस्ट टू कॉस्ट आप यहाँ पर एग्जिट कर जाएंगे। एक दो तीन, तीन चार ट्रेड, चार ट्रेड में से तीन ट्रेड आपके प्रॉफिटेबल हैं और बड़े बड़े आपके प्रॉफिट हुए हैं। स्टॉप लॉस देखो कितना छोटा सा है यहाँ पर, ठीक है, लेकिन ये स्टॉप लॉस भी आप नहीं लोगे, जब प्रॉफिट आ जाएगा तो कॉस्ट टू कॉस्ट आपको निकलना है। इसमें मार्केट आपको वन वे पैसा देती है, गिरती है तो धड़ाधड़ गिरती चली जाएगी और आपका प्रॉफिट बहुत अच्छा बनेगा, ठीक है। तो पुट साइड का अपन ने देख लिया, और देख लेते हैं बैक टेस्ट करके, फिर आपको स्ट्रेटजी बताते हैं, सेटअप तैयार करना बताते हैं, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy है गाइस, इससे सिंपल strategy आपको मार्केट में नहीं मिलेगी। देखो क्या है, मार्केट में ट्रेड करने के लिए आपके पास कोई ना कोई सेटअप होना चाहिए। देखो यहाँ पर मार्केट आई, रिटेस्ट हुई, ठीक है, यहाँ पर अपसाइड कैंडल क्लोज हो गई, यहाँ अपसाइड क्लोज हो गई, अपनी एंट्री नहीं बनी। नीचे आई, यहाँ पर देखो अपसाइड क्लोजिंग नहीं हुई, यहाँ पर अपन एंट्री बनाते हैं और ये इधर देखिए मार्केट कितना अच्छा प्रॉफिट देती है। फिर रिटेस्ट पर जाती है और यहाँ पर देखिए अपसाइड क्लोजिंग हो गई, अपन एंट्री नहीं लेंगे। नीचे आती है, फिर रिटेस्टिंग होती है, यहाँ पर अपनी एंट्री बनेगी और ये प्रॉफिट अपन बुक करेंगे, ठीक है। तीन ट्रेड आपको इसमें भी मिल गए। तो, तो बस इतनी सिंपल strategy है। आप कहेंगे इतनी सिंपल है तो इतना सिंपल होता तो मार्केट से हर कोई पैसा बना लेता। गाइज मार्केट से हर कोई पैसा बना सकता है, लेकिन वो कॉम्प्लिकेट कर देता है चीज़ों को। सिंपल चीज़ों से ही पैसा बनता है और सिंपल चीज़ों पर लोगों को भरोसा नहीं बनता, ठीक है। और सिंपल चीज़ों पर भरोसा कब बनेगा? भरोसा आपका तब बनेगा गाइज जब आप उस पर ट्रेड करोगे, उसको प्रैक्टिस करोगे रूल्स के साथ। वीडियो ध्यान से देखिए, रूल्स जो बताएंगे नोट्स बना लेना, लिख लेना, जहां ट्रेड करते हो वहां चिपका लेना, ठीक है। विदाउट रूल्स ट्रेड मत करना। देखो मार्केट यहाँ पर अपसाइड गई, रिटेस्ट, यहाँ नीचे क्लोजिंग हो गई, ट्रेड नहीं बना, नीचे आई, नीचे क्लोजिंग हो गई, ट्रेड नहीं बना, ट्रेड नहीं बना, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ट्रेड कब करना है, कब ट्रेड नहीं करना है। और देख लेते हैं यहाँ पर बैक टेस्ट करके, ठीक है। यहाँ पर देखो गाइस बिल्कुल सिंपल है, ये वाला ट्रेड अपना बना। यहाँ पर देखो अपसाइड है मार्केट, यहाँ पर गई अपसाइड की तरफ और यहाँ रिटेस्ट होती है और ये वाला प्रॉफिट अपन बुक करते हैं। नीचे क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। कंसोलिडेशन मार्केट में आपका लॉस होता है, वो भी आपको बताएंगे कंसोलिडेशन से आप कैसे बच सकते हो, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy है गाइज, इतनी सिंपल strategy आज तक आपको मार्केट में अगर आपने पहले देखी है तो कमेंट करके बताना, ठीक है। यहाँ पर देखो अपसाइड गई, यहाँ पर ट्रेड नहीं बनेगा, नीचे आई, यहाँ पर अपन एंट्री नहीं बनाएंगे, यहाँ पर अपनी एंट्री बनेगी और ये वाला प्रॉफिट अपन बुक करेंगे, ठीक है। कंसोलिडेट है मार्केट, ठीक है, अगर इसको क्रॉस करती हुई चल रही है तो कंसोलिडेट रहती है। और दूसरा आपको ए डी एक्स यूज़ कर लेना, ए डी एक्स ट्वेंटी प्लस रहे तभी आप ट्रेड को एग्जीक्यूट करना, ताकि आप कंसोलिडेशन मार्केट से बच जाओ। ये सब कंसोलिडेट है, ए डी एक्स यहाँ पर ट्वेंटी के नीचे है, ठीक है, ट्वेंटी प्लस रहना चाहिए ए डी एक्स।
यहाँ पर देखो गाइज, यहाँ पर देखो इधर मार्केट आती है, रिटेस्ट करती है, अपनी एंट्री बन जाती है, रिटेस्टिंग एंट्री, ठीक है। यहाँ पर प्रॉफिट बुक, यहाँ रिटेस्टिंग, ये एंट्री, ये प्रॉफिट, ठीक है। तो आप देखिए, आपको पुट साइड का आपको दिखा दिया, कॉल साइड का देख लेते हैं और बैक टेस्ट में कहाँ कहाँ कॉल साइड का बना है, कहाँ कहाँ अपने को पुट साइड का ट्रेड मिला है। एडीएक्स भी गाइज लगा लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, एडीएक्स यूज़ कर लेते हैं। और एडीएक्स यूज़ करने के लिए यहाँ पर देखिए एडीएक्स लिख, एडीएक्स लिख दिया, एडीएक्स पर यहाँ पर 20 प्लस एक लाइन प्लॉट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो बिल्कुल सिंपल strategy, इतनी सिंपल strategy गाइज आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलेगी। यहाँ पर देखो एडीएक्स यहाँ पर 20 प्लस है तो यहाँ पर अपनी एंट्री बनती है। यहाँ पर मार्केट आई, ठीक है, ये आई, ये रिटेस्टिंग एंट्री, रिटेस्टिंग एंट्री, ठीक है, रिटेस्टिंग एंट्री। तो आप छोटे छोटे प्रॉफिट यहाँ से गाइज जनरेट कर सकते हो। scalping के लिए इतनी बेहतर strategy आपको नहीं मिल सकती मार्केट में। देखिए रिटेस्टिंग के लिए आपको इससे बेहतर strategy गाइज आपको नहीं मिल सकती, ठीक है। यहाँ एडीएक्स ट्वेंटी प्लस है, यहाँ पर देखो अप साइड गई मार्केट, ठीक है, नीचे आई क्लोजिंग नहीं, यहाँ एंट्री नहीं बनाएंगे। ध्यान से देखो, थोड़ा जूम करके दिखाते हैं कॉल साइड का ट्रेड, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पुट साइड की एंट्री आपने काफ़ी देख ली है। अब कॉल साइड का डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। एडीएक्स ट्वेंटी प्लस रहे तभी आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, नहीं तो ट्रेड नहीं लेना, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy गाइज। यहाँ पर देखो, यहाँ क्या करना है, यहाँ देखो मार्केट नीचे आई, यहाँ पर एंट्री नहीं बनी है, एडीएक्स भी 20 के डाउन में है तो एंट्री नहीं बनती है, यहाँ पर अपनी एंट्री बनती है, ठीक है। यहाँ पर देखो अप साइड की तरफ गई, यहाँ रिटेस्टिंग होती है और यहाँ अपनी एंट्री बन जाती है। एडीएक्स भी 20 प्लस है, ये वाला प्रॉफिट अपन बुक करते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल strategy है, रिटेस्ट पर एंट्री लेनी है आपको। और बैक टेस्ट करके देख लेते हैं गाइज। यहाँ पर देखो पुट की ट्रेड कितनी अच्छी मिली है, यहाँ पर अपन की एंट्री नहीं बनती, एडीएक्स ट्वेंटी के नीचे है, ठीक है। एडीएक्स ट्वेंटी प्लस यहाँ पर होता है, यहाँ पर देखो ये रिटेस्टिंग होती है और यहाँ पर ये वाला प्रॉफिट गाइज कितना अच्छा जनरेट होता है, ठीक है। वन वे प्रॉफिट गाइज आपको मिला है क्योंकि एडीएक्स ट्वेंटी प्लस है, प्लस में यहाँ रिटेस्टिंग हुई है, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। बैक टेस्ट और करके देख लेते हैं कॉल साइड का ट्रेड गाइज। यहाँ पर देखो पुट साइड की एंट्री और गिरती मार्केट में पैसा तेजी से बनता है, आपको भी पता है ये चीज़, ठीक है। यहाँ पर एडीएक्स ट्वेंटी के नीचे रहेगा, कोई एंट्री नहीं बनेगी, ठीक है। यहाँ पर देखो एडीएक्स, यहाँ पर देखो गाइस कॉल की एंट्री यहाँ पर अपसाइड गई, एडीएक्स ट्वेंटी के नीचे है, यहाँ पर रिटेस्टिंग होती है, एडीएक्स ट्वेंटी प्लस होता है, यहाँ पर ये वाला प्रॉफिट अपन जनरेट करते हैं। रिटेस्टिंग में ये ध्यान रखना, रिटेस्टिंग में मान लीजिए अपसाइड गई, डाउन साइड आई और यहाँ पर नीचे कैंडल क्लोज कर गई ना, तो अपन एंट्री नहीं लेंगे। इस लाइन के अप साइड ही रहनी चाहिए आपकी कैंडल, तभी आप एंट्री लोगे, ठीक है, तभी आप कॉल की एंट्री बनाओगे। और एडीएक्स आपका ये रेड लाइन जो है इस ब्लैक लाइन के अप साइड रहनी चाहिए, यानी ट्वेंटी प्लस रहना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं सेटअप तैयार करके देख लेते हैं। बिल्कुल सिंपल strategy है गाइज, इसमें आपको कई ट्रेड मिलेंगे गाइज। इस सेटअप को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy है, चाहे आप ब्रोकर पर zerodha, Angel One, Upstox, Groww, Dhan, जिसमें भी आप ट्रेड करते हो आप यूज़ कर सकते हो, tradingview पर भी कर सकते हो, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है। यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करेंगे और यहाँ लिखेंगे EMA, ठीक है, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ये लग जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देखो ये लग चुका है। तो EMA की सेटिंग पर टच करोगे, सेटिंग पर टच करने के बाद गाइज यहाँ इनपुट पर करोगे और यहाँ और यहाँ 9 लिखा हुआ मिलेगा, लेंथ जो है इसको 50 कर लेंगे। स्टाइल के सेक्शन पर टच करके इसको थोड़ा सा इसकी थिकनेस बढ़ा देंगे ताकि क्लियर कट दिखती रहे लाइन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इसको अनचेक कर देना, ठीक है। उसके बाद इसको गाइज कर लेंगे ओके, और ये आपका लग चुका है सेटअप। बिल्कुल सिंपल strategy है गाइज, ठीक है। 50 EMA आप लगा सकते हो, आप चाहो तो किसी और पर प्रैक्टिस कर सकते हो, लेकिन 50 EMA पर 1 मिनट में बहुत बढ़िया प्रॉफिट मिलते हैं, मतलब बहुत अच्छी strategy है, है। इसको आप गाइज रूल्स समझिए, रूल्स के साथ ट्रेड करना, विदाउट रूल्स ट्रेड मत करना। वन इस टू टू का आपको रिस्क रिवॉर्ड लेकर चलना है इसमें, ठीक है। और रूल्स ये है गाइज, देखो अगर प्रॉफिट जितना आपने टारगेट रखा उसका 80% मिल गया तो उसको लॉस में तब्दील नहीं करना। सबसे ज़रूरी रूल्स कि इस पर आपको 30 ट्रेड बैक टेस्ट करना है और 30 ट्रेड पेपर ट्रेड करना है और 30 ट्रेड गाइज इसमें आपको एक्चुअल ट्रेड सिंगल लॉट से करना है, ठीक है। अगर सिंगल लॉट से नहीं कर सकते तो पेपर ट्रेड ही कीजिए, ये वाले भी, ठीक है। तो आपके 60 पेपर ट्रेड हो जाएंगे, ताकि आप इंडिकेटर का बिहेवियर समझ पाएँ। जब आप इंडिकेटर का बिहेवियर समझेंगे तभी आपको सेटअप पर भरोसा बनेगा और आपका भरोसा ही मार्केट से आपको पैसा बना कर देगा। गाइस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार चेक कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।